हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में Instagram open nahi ho raha hai तो कैसे ओपन करेंगे और किस तरह से इस तरीके को अप्लाई करेंगे जो मैं तरीका बताऊंगा, आसानी से आपको बहुत सही हो जाएगा। तो फ्रेंड वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और बता दें फ्रेंड कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। देख सकते हैं इस तरह से हमने ओपन कर रहा हूँ तो हमारा Instagram ओपन हो रहा है। जो मैंने जो तरीका अप्लाई किया था उस तरीके को आप भी अप्लाई करेंगे तो आपका Instagram चलने लगेगा और हंड्रेड परसेंट ओपन होने लगेगा। तो फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंट आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अपने Instagram को सही कर सकते हैं। जो फ्रेंड वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, इससे क्या होगा फ्रेंड कि आपकी जो होती है Instagram ओपन नहीं होता है तो हंड्रेड परसेंट ओपन होने लगेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, इसके लिए आप अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। जो देख सकते हैं इस तरह से हमने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। फ्रेंड क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ से Instagram का आइकन दिखाई दे रहा होगा नीचे गूगल के साइड में, इस पर हम क्लिक करेंगे तो Instagram डॉट कॉम पर लिखेंगे या Instagram जो हमारा सर्च है इसको हम क्लिक कर देंगे। जब इसमें हम क्लिक करेंगे फ्रेंड तो देख सकते हैं इस तरह से हमारा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद फ्रेंड जैसे हम पहले इसमें Instagram कैसे रिकवर किए हैं, इसको हम पहले ओपन किए हैं। ओपन करने के बाद देख सकते हैं इसमें हमारा भी Instagram ओपन हो रहा है, तो पहले नहीं ओपन होता था। तो फ्रेंड इसके लिए आपको क्या करना है, अपने आइकन पर नीचे आप आइकन पर क्लिक करेंगे, इस तरह से अपना प्रोफाइल देख लेंगे। फ्रेंड प्रोफाइल देखने के बाद आपको देख सकते हैं इस तरह से एड फ्रेंड पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से अपने फ्रेंड को देख लेंगे कौन सा फ्रेंड ऐड है कि नहीं। इस तरह से आपको देख लेना है कि आप Instagram का जो होता है प्रोफाइल का नीचे आपको लॉगिन में इस इस तरह से स्विच अकाउंट होता है। स्विच अकाउंट में आपको क्या होता है कि आपका प्रोफेशनल अकाउंट है कि आपका बिजनेस अकाउंट है, इसको आप देख लेंगे। देखने के बाद आपको फिर से आपको बैक हो जाना है, फिर से आपको क्रोम ब्राउज़र में देख सकते हैं इस तरह से है, तो आपको यहाँ से सर्च करना है Instagram डॉट कॉम। फिर से Instagram डॉट कॉम कर लेंगे। इससे क्या होगा फ्रेंड कि जो आप अपने Instagram को ओपन नहीं कर रहे हैं तो उसमें एक कमी होती है, जो आप उसको कमी को दूर नहीं करते, इसीलिए आपको ब्लैक एंड वाइट आ रहा है, वाइट आ रहा है। तो इसीलिए क्या करना है, आप यहाँ से देख सकते हैं अपने Instagram को ओपन करते समय एक निम्न बातें याद रखना चाहिए कि जैसे फ्रेंड होता है क्या कि आप अपने अकाउंट Instagram में Instagram में दो अकाउंट यूज करते हैं तो पहले आपको एक अकाउंट डिलीट कर लेना है। तो जैसे इस तरह से हम ओपन कर लिए हैं, ओपन करने के बाद और जो अकाउंट पर्सनल है उसको अकाउंट में अपना नंबर और ईमेल आईडी सेट करना चाहिए। तो इसके लिए पहले आप इस यहाँ से ओपन कर लेंगे। तो इसके लिए ओपन करने के बाद स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं इस तरह से हमारा नीचे आइकन में दिखाई दे रहा होगा। या फ्रेंड आपने एडिट प्रोफाइल पर जाएंगे तो एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से स्क्रॉल करेंगे तो अपना आपका आईडी मिल जाए दिखाएगा और आपका ईमेल आईडी इसमें ऐड है कि नहीं, मोबाइल नंबर ऐड है कि नहीं, यहाँ से आप देख सकेंगे। इससे क्या होगा कि फ्रेंड आप यहाँ से देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप यहाँ से नंबर ऐड है कि नहीं। तो यहाँ से देख लेंगे, इसके ऊपर से यहाँ से बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद आपको नीचे आइकन में दिखाई दे रहा होगा आपका फ़ोटो, इसके ऊपर से होम कर देंगे।
होम करने के बाद यहाँ से आइकन में यहाँ से बैक हो जाएंगे। इस तरह से देख सकते हैं, इस तरह से गूगल पर आप लिखेंगे Instagram. फ्रेंड Instagram को लिखेंगे, इस तरह से देख सकते हैं आ चुका है Instagram. Instagram फ्रेंड लिखने के बाद आपको यहाँ से जो ऑफिशियल वेबसाइट है Instagram डॉट कॉम, फिर से आप वहीं अपने ऐप में आ जाएंगे। जो ओरिजिनल ऐप रहता है उस ओरिजिनल ऐप में ऑटोमेटिक आपको रीड कर लेगा। इसके ऊपर से नहीं रीड करता है तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र को क्लियर कर देंगे। जैसे क्रोम ब्राउज़र को क्लियर कर देंगे तो इससे क्या होगा कि आप Instagram को तो रीड रीड करेगा तो ऑटोमेटिक आ जाएंगे। इसके ऊपर से आप यहाँ से आपको लॉग आउट होना है। देख सकते हैं इस तरह से हमारे मोबाइल में है लॉग आउट ऑप्शन, इसको हम लॉग आउट कर देंगे। फ्रेंड लॉग आउट करने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है। जो यहाँ से लॉग आउट कर लेंगे, इसके ऊपर से हमें रिमूव रिमूव कर लेंगे। इसके ऊपर से हमारा देख सकते हैं इसमें हमारा आईडी है। आईडी डालने के बाद ईमेल सेंड पर ऑप्शन देगा। तो friend send to email ID पर हमारा जो होता है एक ओटीपी जाएगी और उसके मैसेज जाएगा। तो चलिए हम अपने जो होता है हमारा जीमेल आईडी लास्ट का अंक दे देगा और शुरू में के जो लिखे रहेंगे उसको जो रेट उसके ऊपर से अपने मोबाइल में जो सेट रहता है उसको ईमेल आईडी पर हम ओपन करेंगे। तो देख सकते हैं जीमेल आईडी है हमारा, ईमेल आईडी को हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद फ्रेंड हमारे मोबाइल में इस तरह से आ जाएगा ईमेल आईडी। इसको स्क्रॉल कर लेंगे, इस तरह से हमारा देख सकते हैं फ्रेंड हमारे मोबाइल पर आ चुका है। जो हमें पासवर्ड को रीसेट कर लेना है। जो देख सकते हैं इस तरह से हम पासवर्ड रीसेट करने के लिए क्लिक कर दिए हैं। क्लिक करने के बाद इस तरह से न्यू पासवर्ड, फिर से आपको न्यू पासवर्ड दो बार अपने पासवर्ड को इंटर करेंगे। उससे क्या होगा कि आपको एक लिखेंगे, उसके ऊपर से कंफर्म का पासवर्ड देता है, उसके ऊपर से हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ऑटोमेटिक आपका खाता का जो होता है Instagram ऑटोमेटिक रीड करने के बाद ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हैं इस तरह से ओपन हो चुका है। और इस तरह से ओपन होने के बाद जैसे होता है कि आपका तभी भी नहीं ओपन हो रहा है तो फ्रेंड एक और तरीका है जो आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। जैसे इस तरह से ओपन होने के बाद आप अपने पहले इस इस तरह से सभी फाइल्स को बंद कर देंगे अपने मोबाइल में। फाइल को बंद करने के बाद अपने Instagram को होता है आपको क्लियर करना है। क्लियर करने के बाद देख सकते हैं आपका ऊपर में आइकन पर क्लिक किए हैं, इस तरह से आपको देख सकते हैं स्टोरेज का ऑप्शन दे रहा है फ्रेंड। ऊपर में आइको उस स्टोरेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे, क्लियर ऑल डाटा पर क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद देख सकते हैं हमारा क्लियर हो गया। क्लियर होने के बाद यहाँ से आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद फ्रेंड आप अपने प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ से लिखेंगे Instagram अपडेट। Instagram अपडेट पर लिखेंगे तो इस तरह से देख सकते हैं Instagram अपडेट का ऑप्शन आ गया, इस पर हम क्लिक कर दिए हैं। इस तरह Instagram हमारा अपडेट हो रहा है। इस तरह से Instagram वेट कर लेंगे अपडेट होते समय। और बता दें फ्रेंड कि Instagram जब अपडेट होगा तो आपका Instagram अपडेट होने के बाद आपका जो होता बग रहता है, आपका जो होता सिस्टम रहता है, आपको रीड कर लेता है और आपको जो बग रहता है वो फिक्स कर देता है Instagram को टीम। उसके पर से फ्रेंड क्या होता है कि जैसे आप अपने नंबर को ऐड कर ले रहेंगे तो सही रहेगा। और जैसे अपना अकाउंट को स्विच करके नहीं चलाना है, जैसे आप अपने Instagram प्रोफेशनल है तो एक ही मोबाइल में चलाएंगे, जैसे फेक आईडी उसमें नहीं यूज करेंगे। और वीपीएन जो होता है फ्रेंड, वीपीएन के माध्यम से आप कुछ भी नहीं करेंगे, क्योंकि वीपीएन के माध्यम से सर्वर के दूसरे सर्वर से Link हो जाता है तो उसका Instagram का सर्वर काम नहीं करता, इसीलिए आपको ब्लैक एंड वाइट हो रहा है। जैसे होता है वीपीएन नहीं यूज करना है आपको। उसके पास से देख सकते हैं इस तरह से हमने अपने यूज़र आईडी को लिखे हैं, जिसके ऊपर से ये इनकरेक्ट पासवर्ड लिख रहा है, उसके ऊपर से हम फेसबुक के लेंगे, फेसबुक से। तो फेसबुक से लेने के बाद आपको तुरंत आपको रीड कर लेगा, उसके ऊपर से हमें ओपन हो जाएगा। इससे पहले बता दें फ्रेंड कि आपका अकाउंट होता है फेसबुक से ऐड नहीं रहता है, तो पहले ऐड करना सीख जाएंगे, सीख लीजिए। इससे क्या होगा फ्रेंड कि आपका अकाउंट जैसे ब्लॉक हो जाता है तो फिर Instagram के माध्यम से या फेसबुक के माध्यम से दोनों से आप जुड़े रहेंगे तो आपका आसानी से रिकवर हो सकता है। तो जैसे देख सकते हैं इस तरह से हमने ओपन कर लिया। और जैसे लास्ट में आपका दोनों तरीका नहीं काम करता है तो आप अपने मोबाइल में डबल ऐप सेटिंग में जाएंगे, डबल ऐप्स को कर लेंगे Instagram को। जब Instagram को डबल ऐप्स कर लेंगे तो इससे क्या होगा कि जैसे एक अकाउंट में नहीं चलेगा दूसरे अकाउंट में चलने लगेगा ऐप्स में। जैसे इसी में जब प्रूफ के दिखाऊंगा, जैसे देख सकते हैं इस तरह से हम बैक हो चुके हैं। बैक होने के बाद इस तरह से हम अपने मेनू बार को ओपन करेंगे। फ्रेंड मेनू बार को ओपन करने के बाद देख सकते हैं हमारा ओरिजिनल वाला है, इसको डुप्लीकेट वाला। तो फ्रेंड ये दोनों ओरिजिनल होता है और आपको जो दो अकाउंट यूज करते हैं तो इस तरह से आप दो अकाउंट यूज कर लेंगे। और जो अकाउंट इसमें नहीं लॉगिन होता है ओरिजिनल में तो डुएट में कर लेंगे तो आसानी से ओपन होने लगेगा। तो फ्रेंड वीडियो शुरू से लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। ये वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।